नमस्कार, अपना Uttarakhand आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं सोनाली ठाकुर। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। भारतीय क्रिकेट टीम के मशहूर खिलाड़ी विराट कोहली पत्नी अनुष्का शर्मा और बेटी वामिका के साथ देर शाम ऋषिकेश पहुंचे। विराट और अनुष्का बता दें कि दयानंद आश्रम पहुंचे थे। आश्रम में जनसंपर्क अधिकारी घृणानंद रॉयल ने बताया है कि विराट कोहली ने यहां अपने परिवार के साथ ब्रह्मलीन दयानंद सरस्वती की समर्थी के भी दर्शन किए और साथ ही गंगा घाट पर गंगा आरती भी की गई। इसके साथ ही उन्होंने बताया है कि उनके साथ उनके योगा ट्रेनर भी आश्रम में रुके हुए थे। वे मंगलवार की सुबह योगा अभ्यास करने के बाद आश्रम में एक सार्वजनिक धार्मिक अनुष्ठान भी उन्होंने किया है। वहीं उत्तरकाशी में भीषण आग के कारण चार मकान जलकर राख होने की खबर सामने आई है। बता दें कि गीट क्षेत्र में एक बार फिर से और बेहद खतरनाक भीषण आगजनी के कारण लोगों में हड़कंप मचता हुआ नजर आया। जानकारी के अनुसार महीने के भीतर ही आवासीय भवन में आवाजानी के आ, की ये दूसरी घटना सामने आई है। और बता दें कि तहसील बड़कोट के रोआना गांव में अचानक मध्यरात्रि करीब एक बजे चार आवासीय भवन जलकर पूरी तरीके से खाक हो गया है और अग्निशमन बचाव दल पहुंचने से पहले ही मकान पूरी तरीके से खाक होता हुआ नजर आया। यह तस्वीर देखिए किस तरीके से आग के कारण, आग के वजह से जलकर सब कुछ खाक होता हुआ नजर आ रहा है। और बता दें कि इस दौरान अग्निशमन की विभाग मौके पर पहुंच गई थी, लेकिन काफी मशक्कत के बाद से किसी तरीके से इस आग पर काबू पाया गया। लक्सर नगर पालिका परिषद में आवेदन कर पी एम आवास योजना के नाम पर लाभ देने वाले अमित गिरी गोस्वामी नाम के अपात्र व्यक्ति का एक लाख बीस हजार रुपए नोटिस जारी किया गया है। बता दें कि लक्सर नगर पालिका क्षेत्र में वार्ड नंबर चार के निवासी अमित गिरी गोस्वामी आवेदन कर प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना का लाभ लेने के लिए अपने बेनाम जमीन दिखाकर नगर पालिका के आवास बनाने के नाम पहली किस्त बीस हजार और दूसरी किस्त एक लाख रुपए निकालकर हजम किया था। इस मौके पर कोई भी आवास नहीं बनाया गया है। नगर पालिका द्वारा जांच के बाद भी धनराशि को वसूलने के लिए नोटिस भी जारी किए गए हैं, लेकिन सालों बीतने के बाद भी आज तक कोई कार्रवाई नगर पालिका की ओर से नहीं की गई है। वहीं पालिका के ई ओ चंद्रशेखर शर्मा ने बताया है कि दो नोटिस दिए गए हैं, जल्द ही अमित गिरी के नाम सरकारी धन वसूली के लिए और भी बता दें कि संबंधित कार्रवाई कर राजस्व विभाग को भेजी जाएगी।
अमित गिरी गोस्वामी के नाम से। तो क्या आपकी रिकवरी के लिए क्या कुछ कार्रवाई आपकी तरफ से की जा रही है?
देखिए, कुल जो हमारी D P R B L C की स्वीकृत थी प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत तीन थी। अभी ये प्रकरण संज्ञान में आया है, कार्यालय से भी जानकारी उपलब्ध हुई है कि इसमें नोटिसें जारी की गई हैं, तो अभी नियमानुसार आवश्यक कार्रवाई किए जाने हेतु संबंधित स्टाफ को निर्देशित कर दिया गया और यथाशीघ्र इसमें जो है।
और बता दें कि पीएम आवास योजना के नाम पर लाभ लेने वाले अमित गिरी गोस्वामी के नाम को लेकर एक लाख बीस हजार रुपए का नोटिस जारी किया गया है। और इस दौरान नगर पालिका क्षेत्र के वार्ड नंबर चार के निवासी है अमित गिरी गोस्वामी, जिनको लेकर प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के लाभ लिए जाने को लेकर बेनामी जमीन दिखाकर नगर पालिका से आवास बनाने के नाम पर किश्त ली गई थी। इस दौरान बीस हजार रुपए ली गई थी और दूसरी किस्त जो है एक लाख रुपए निकाल ली गई है। उसके बाद से कोई भी आवास नहीं बनाया गया, जिसके बाद से अब उनको लेकर नोटिस जारी किया गया है। और बता दें कि नगर पालिका इस मामले को लेकर जांच पड़ताल के बाद से धनराशि की वसूलने के लिए ये नोटिस जारी किया है, लेकिन सालों बीत जाने के बाद भी आज तक इस मामले को लेकर नगर पालिका की ओर से कोई कार्रवाई नहीं की गई। वहीं पालिका के ई ओ चंद्रशेखर शर्मा का ये कहना है कि दो नोटिस दिए गए हैं, जल्द ही अमित गिरी के नाम पर सरकारी धन वसूली लिए गए और साथ ही तमाम चीजों को लेकर उन पे कार्रवाई की जाएगी। बेरोजगार युवाओं की भावनाओं से खेलकर लाखों का मुनाफा कमाने और फिर जिला कोर्ट, आयकर विभाग, स्वास्थ्य विभाग सहित कई अन्य विभागों के फर्जी नियुक्त पत्र जारी कर रहे। बता दें कि स्टैंड से पदों को उठाकर उठाते हुए हरिद्वार पुलिस ने गिरोह से जुड़े चार शातिर अभियुक्त को दबोच लिया है और साथ ही बेरोजगार युवाओं को फंसाने का ये काम करते थे और गिरोह अखबारों में विज्ञापित निकाला करते थे। गिरोह का बाकायदा एक चैनल भी है जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और उनकी शाखा लखनऊ से संचालित होती है। बता दें कि ये जो गिरोह है सरकारी नौकरी दिलाने के नाम पर लोगों के साथ ठगी करते हुए नजर आए और जिसके जिसका लेकर आज पुलिस ने इसको लेकर पर्दाफाश करते हुए नजर आई है। इस गिरोह का एक चैनल भी है जिसको दिखाते हुए वे लोगों को सरकारी नौकरी के नाम पर ठगी करते थे, ठगी का शिकार बनाते थे। वही बता दें कि इनका जो मुख्यालय है वे नई दिल्ली में है और जो शाखा है वो लखनऊ में है।
जैतपुर में जो है सूचना मिल रही थी कि वहाँ एक फर्जी जो है एम्प्लॉयमेंट का सेंटर खोलकर और युवाओं को, आसपास के युवाओं को ठगा जा रहा है। इस सूचना पर जो है जब शिकायत आई थी तो उसकी जांच करते हुए उसमें मुकदमा दर्ज किया गया। मुकदमा दर्ज करने के बाद ये पता चला कि इसमें करीब पूरा एक मोडस ऑपरेंडी जो पूरा एक बनाकर गैंग लगातार संचालित हो रहा था, जिसमें सरकारी नौकरियां देने के लिए बाकायदा एक ट्रस्ट बनाई गई थी और विभिन्न समाचार पत्रों में उस ट्रस्ट का नाम देकर नौकरी के लिए प्रलोभन देने के लिए उसमें प्रकाशित भी किया गया था, जिसको पढ़ने के बाद युवा लोग उसने उन नंबरों पर संपर्क किया। एक छोटा कार्यालय भी यहाँ पर कनखल क्षेत्र में खोला गया था, जहाँ पर युवाओं की स्क्रीनिंग और उनसे डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाते थे और बाकायदा इंटरव्यू के लिए लखनऊ में एक होटल बुक था, जहाँ पर उनका ब्रांच ऑफिस बनाया गया था।
सितारगंज में सेमल के चार पेड़ काट कर ले जाने जा रही चार ट्रैक्टर ट्रॉली को पुलिस ने पकड़ लिया है। ट्रैक्टर ट्रॉली को बता दें कि बारह कौड़ी रेंज में भेज दिया गया है। पेड़ काटने के आरोपी फिलहाल फरार बताया जा रहा है। बता दें कि मंगलवार की सुबह नकटपुरा से मलपुरी रोड पर कुछ लोग सेमल का पेड़ काट कर ले जा रहे थे। इस बीच वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची। पेड़ काटने की अनुमति नहीं ली गई थी और जिसको लेकर टीम ने सोनालिका ट्रैक्टर में लदी हुई लकड़ी के जब्त कर बता दें कि जब्त कर ली गई है और पेड़ काटने वाले आरोपी जो है वो मौके से फरार है, जिसकी तलाश में लगातार पुलिस जुटी हुई है। हरिद्वार के रोशनाबाद स्थित उप संभागीय परिवहन कार्यालय रोशनाबाद में फर्स्ट रिस्पॉन्डर परीक्षण कार्यालय का, कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। परीक्षण कार्यक्रम में एन सी सी कैंडिडेट, वाहन चालक और विद्यालय के छात्र छात्रा, साथ ही प्रवर्तन दलों के सदस्य समेत जिला अधिकारी विनय शंकर पांडे और परिवहन विभाग के अधिकारी और कर्मचारी मौजूद रहे हैं। इस मौके पर हरिद्वार परिवहन विभाग के अधिकारियों ने कहा है कि किसी भी सड़क दुर्घटना के समय पीड़ित व्यक्ति को सबसे पहले सहायता उपलब्ध कराने और पीड़ित व्यक्ति के जीवन बचाने के बता दें कि फर्स्ट रिस्पॉन्डर की महत्व महत्वपूर्ण भूमिका होती है। उन्होंने कहा है कि फर्स्ट रिस्पॉन्डर का व्यावसायिक परीक्षण होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जिस किसी ने भी व्यावसायिक परीक्षण लिया होगा वे दुर्घटना के समय किस व्यक्ति को सबसे पहले किस तरह की सहायता पहुंचाने की आवश्यकता है, ये निर्धारित करते हुए फर्स्ट एवं उपलब्ध कराता है, जिसके दुर्घटना में पीड़ित व्यक्ति के जीवन को बचाने के लिए काफ़ी सहायता मिलती है। उन्होंने कहा है कि आप भी इस परीक्षण को तन्मयता और साथ ही शिद्दत से ले, ताकि आवश्यकता पड़ने पर इसके लाभ जरूरतमंदों को मिल सके।
ट्रेनिंग है, इसको हम लोगों ने शुरू किया है और इसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे। अभी तक तो सड़क सुरक्षा पे काफ़ी जागरूकता अभियान हम लोग किया जाता था, लेकिन इसमें यह है कि जब एक्सीडेंट होता है तो पहली प्रतिक्रिया कौन करता है? पहली प्रतिक्रिया में समाज के सभी लोग हो सकते हैं, जो रोड यूजर हो, जो रोड के आसपास दुकान है या किसी का मकान हो, और उनको जो ये फर्स्ट रिस्पॉन्डर हैं, कि कैसे उनको उठा के कैसे उनसे ट्रीट करना है, कैसे हॉस्पिटल पहुंचाना है और किस क्या मेथड है और सी सी आर कैसे देना है, कैसे उठा के उनके वाहन में रखना है। ऐसा नहीं कि स्पाइनल में चोट हो और एक पैर और एक हाथ पकड़ लिए तो उनको वहीं पे उनके जीवन को खतरा हो जाएगा। तो इस प्रकार की ट्रेनिंग हमारे एस डी आर एफ द्वारा दी जा रही है, जो कि बड़ी अच्छी है और हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे।
कार्यक्रम है, माननीय जो सुप्रीम कोर्ट कमेटी है सड़क सुरक्षा के लिए, उनके द्वारा ये निर्देशित किया गया है कि प्रत्येक जनपद में किसी भी सड़क दुर्घटना की स्थिति में रिस्पॉन्स करने के लिए फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स तैयार किए जाएं। तो उसी कार्यक्रम के अंतर्गत आज हमने ये फर्स्ट रिस्पॉन्डर ट्रेनिंग प्रोग्राम आयोजित किया है। इसमें हम ऐसे लोगों को फर्स्ट एड की और फर्स्ट रिस्पॉन्डर की ट्रेनिंग दे रहे हैं जो सामान्यतः किसी भी दुर्घटना की स्थिति में सबसे पहले सड़क पर पहुंचते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा, इसमें वाहन चालक हैं, विशेष रूप से जो पर, यात्री वाहन है, बसों के चालक हैं, एन एच ए आई की जो फील्ड लेवल की टीम्स हैं वो हैं, ट्रैफिक पुलिस के कर्मचारी हैं, एन सी सी के कैडेट्स हैं और इसके अलावा परिवहन विभाग के प्रवर्तन दल के सदस्य हैं जो सामान्यतः चौबीस घंटे रोड पे रहते हैं। तो हमारा प्रयास यह है कि हम एक ऐसा वर्ग तैयार करें जो विशेष रूप से मेडिकल से संबंधित ना हो, लेकिन उसके पास इतनी मिनिमम जानकारी हो कि वो किसी भी दुर्घटना की स्थिति में दुर्घटना पीड़ित को अस्पताल पहुंचने तक जो प्राथमिक सहायता है वो उपलब्ध करा सके।
आज हरिद्वार में परिवहन विभाग के द्वारा फर्स्ट रिस्पॉन्डर ट्रेनिंग दी जा रही है। जैसे आपको पता है कि कभी कभी दुर्घटनाएं जब हो जाती हैं तो शुरुआत में हम फर्स्ट एड कैसे देंगे, उसके प्रोटोकॉल क्या होते हैं, उसमें क्या क्या सावधानी बरतनी चाहिए। यहाँ परिवहन विभाग ने एस डी आर एफ के सहयोग से ये प्रोग्राम शुरू किया आज है और ये काफ़ी सफल रहा है। इसमें काफ़ी लोगों ने प्रतिभाग किया है और काफ़ी लोगों को इसमें बेनिफिट हो रहा है।
और बता दें कि फर्स्ट रिस्पॉन्डर परीक्षण कार्यक्रम का यहाँ आयोजन किया गया, जिसको लेकर किस तरीके से अगर कोई व्यक्ति दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है, दुर्घटना का शिकार होता है, तो उसको किस तरीके से इस कार्यक्रम के माध्यम से कैसे उसको अस्पताल तक जल्द से जल्द पहुंचाया जाए और क्या कुछ इस दौरान जो परेशानी एक व्यक्ति सामना करता है उसको लेकर उनकी किस तरीके से सहायता की जाए, इस तरीके की तमाम जानकारी इस कार्यक्रम के माध्यम से लोगों को तक पहुंचाई गई है, लोगों को जागरूक करने की कोशिश की गई है। और हरिद्वार में उप संभागीय परिवहन कार्यालय में बता दें कि इस कार्यक्रम का आयोजन हुआ है, जहां पर आप तस्वीर में देखिए किस तरीके से क्या कुछ हमें करना चाहिए जिसकी वजह से किसी भी व्यक्ति के हम जान बचा सकते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से किस तरीके से लोगों को जागरूक किया जाता है। और साथ ही बता दें कि इस कार्यक्रम में तमाम लोग मौजूद थे। फर्स्ट रिस्पॉन्डर परीक्षण कार्यक्रम को लेकर तमाम तरीके की बातें कही गई है और आ, कैसे एक व्यक्ति जब दुर्घटना का शिकार होता है, दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है और उसको किस तरीके से अस्पताल ले जाने तक किस किस सुविधाओं को मुहैया करानी चाहिए और किस तरीके से उनके साथ व्यवहार होना चाहिए, तमाम जानकारी जागरूक किया गया है। और साथ ही बता दें कि परीक्षण कार्यक्रम में एन सी सी कैंडिडेट, वाहन चालक, विद्यालय के छात्र छात्रा समेत तमाम लोग वहां मौजूद रहे थे। प्रवर्तन दलों के सदस्य समेत जिला अधिकारी विनय शंकर पांडे और परिवहन विभाग के अधिकारी भी मौजूद रहे हैं। और इस मौके पर हरिद्वार परिवहन विभाग के अधिकारियों ने कहा है कि किसी भी सड़क दुर्घटना के समय पीड़ित व्यक्ति को सबसे पहले सहायता उपलब्ध कराने और पीड़ित व्यक्ति के जीवन को बचाने के लिए फर्स्ट रिस्पॉन्डर की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, जिसको वो साझा करते हुए नजर आए। हरिद्वार जिले के बहादराबाद में नकाबपोश बदमाशों का आतंक देखने को मिल रहा है। बहादराबाद थाना क्षेत्र में नकाबपोश बदमाशों से एक साथ सात दुकानदारों के शटर उखाड़े गए थे। रात में अंधेर में सात दुकानों को शटर उखाड़ कर लाखों का सामान चोरी कर कर नकाबपोश लुटेरे ले जाते ले जाए गए हैं। और साथ ही बता दें कि ये पूरा मामला जो है सम्राट पृथ्वीराज चौहान का बताया जा महाविद की जगह का बताया जा रहा है। और बता दें कि यहाँ पर देखा गया है कि बहादराबाद में नकाबपोश बदमाशों का आतंक लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और वे लाखों की चोरी की घटनाओं पर हाथ साफ करते हुए नजर आते हैं, जिसके बाद से प्रशासन पर भी तमाम सवाल खड़े होते हैं। और हरिद्वार जिले के बहादराबाद में नकाबपोश बदमाशों का आतंक देखने के बाद से वहां के लोगों में भी दहशत का माहौल देखने को मिल रहा है। नकाबपोश बदमाश ने सात दुकानों में शटर उखाड़ कर ले गए हैं और साथ ही रात के अंधेरे में सात दुकानों के शटर उखाड़ने के साथ ही लाखों के सामान ले जाते हुए देखे गए हैं, जिसके बाद से पुलिस इन लुटेरों को ढूंढने के तलाश में लगातार जुटी हुई है। और अब खबर पौड़ी से है, जहां बता दें कि एस एस पी पौड़ी श्वेता चौबे ने मंगलवार रात को तीन कोतवाली निरीक्षण किया है और साथ ही निरीक्षण के दौरान आधा दर्जन सब इंस्पेक्टर के तबादले भी कर दिए हैं। वहीं वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक पौड़ी गढ़वाल श्वेता चौबे ने मणिभूषण श्रीवास्तव, जो अभी तक कोतवाली लैंसडाउन लैंसडाउन का कार्यभार संभाल रहे थे, उन्हें कोतवाली प्रभारी कोटद्वार की जिम्मेदारी सौंपी गई है, जबकि कोटद्वार कोतवाली कोटद्वार निरीक्षण विजय सिंह को प्रभारी निरीक्षण कोटद्वार से वाचक वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक पौड़ी बनाया गया है। वहीं उधर दूसरी ओर निरीक्षण हरिओम राज चौहान, जो कि प्रभारी निरीक्षण कोतवाली श्रीनगर के थे, उन्हें प्रभारी निरीक्षण कोतवाली लैंसडाउन का बनाया गया है। वहीं निरीक्षण में रवि सैनी, जो कि पुलिस लाइन पौड़ी में थे, उन्हें प्रभारी निरीक्षण कोतवाली श्रीनगर बनाया गया है। निरीक्षण संतोष सिंह कवर पुलिस कार्यालय पौड़ी से प्रभारी डी सी आर बी सम्मान सेल पुलिस कार्यालय पौड़ी में बनाया गया। इतना ही नहीं, निरीक्षण प्रताप सिंह को प्रभारी रिपोर्टिंग पुलिस चौकी नीलकंठ थाना लक्ष्मण झूला से प्रभारी महिला सुरक्षा हेल्पलाइन बनाया गया है।
लगातार हमारे द्वारा जो है इन चालानी कार्रवाई के अतिरिक्त जो एक वृहद प्लान भी ट्रैफिक से रिलेटेड बनाया जा रहा है पूरे पौड़ी जनपद के लिए, जिसमें कोटद्वार, पौड़ी और श्रीनगर को स्पेशल एम्फेसिस देते हुए एक शॉर्ट टर्म प्लान और लॉन्ग टर्म प्लान जो है वो तैयार किया जा रहा है, जिसमें लॉन्ग टर्म प्लान में जैसे बाईपास और कहाँ कहाँ ट्रैफिक लाइट्स लगनी है, मल्टी लेवल पार्किंग्स कहाँ कहाँ एस्टैब्लिश होनी है उस संदर्भ में, और अभी शॉर्ट टर्म प्लान में कहाँ हम वन वे कर सकते हैं, कहाँ लेफ्ट टर्न फ्री कर सकते हैं, कहाँ हम पॉकेट पार्किंग्स डेवलप कर सकते हैं, उस संदर्भ में प्लान तैयार किया जा रहा है।
जहां एक और केंद्र सरकार ने आम बजट पेश किया है, वहीं Uttarakhand बजट में क्या उम्मीद है उसको लेकर बता दें कि राव अखलाक प्रदेश अध्यक्ष all over transport welfare association Uttarakhand ने क्या कुछ कहा है, आइए को सुनाते हैं।
की जरूरत से जब भी आम आदमी का जब भी भला होगा, जब डीजल को जी एस टी में ले आएंगे जब भी भला होगा, क्योंकि डीजल सस्ता होगा तो ट्रांसपोर्टर जो गाड़ी का आदान प्रदान है सामान का वो कम होगा, कम होगा रेट कम होंगे, तो इससे भला हो सकता है जनता का, वरना भला नहीं होगा। आप कैसे ही बजट पेश कर दें।
केंद्र सरकार जो बजट पेश कर रही है उसमें हमें पूरी उम्मीद है कि इसमें बजट में सरकार Uttarakhand की तरफ से खरी उतरेगी और जितने अब महंगाई है इस पे भी रोक लगाएगी, क्योंकि जनता का हर कोई गृहिणी है उसकी यही डिमांड रहती है कि रसोई, राशन वगैरह और गैस पे महंगाई ना हो। और हमें उम्मीद है इस पे सरकार विशेष ध्यान देगी, क्योंकि ये जो सिलेंडर का विषय है, ये इस पे दाम बढ़ रहे हैं, ये आम जनता की जेब उसे अलाउड नहीं कर रही है। तो उस उस अपेक्षा को देखते हैं हम केंद्र सरकार से यही निवेदन कर रहे हैं कि इस पर थोड़ा ध्यान दिया जाए और महिलाओं के बचत में या एक परिवार को चलाने के लिए उस बजट को करा जाए जिससे कि आम जनता इससे परेशान ना हो।
चलिए अपना Uttarakhand में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।